जय Hind friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. AOC Secunderabad vacancy recruitment 2023 2023 की बफर वैकेंसी आपकी अभी भी बाकी है, क्योंकि आप देखते हैं कि आपकी जो कि 419 पदों पे जो रिक्रूटमेंट यहाँ पे पब्लिश की गई थी वो दोस्त आपका कम्प्लीटली डन हो जाएगा। और साथ में आपकी अप्लाई डेट दोस्त, और एक चीज़ यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट फायरमैन का जो है कब अप्लाई होंगे स्टार्ट और आपका ट्रेड्समैन का फिक्स डेट दोस्त हम जो है डिस्कस कर लेते हैं। तो कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट कर देता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और कोई भी ऑफिशियली Notification जारी की जाती है तो मैं यहाँ पे आपको पब्लिश कर देता हूँ, करता रहता हूँ। तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, आप सभी जुड़ जाइएगा। और एक चीज़ और बता देता हूँ, तो बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं कि सर WhatsApp Group में जुड़ना है, WhatsApp Group में जुड़ना है, बार बार कमेंट आते रहते हैं। तो एक तो मैं काम कर दूंगा कि भाई आपको जो है ये WhatsApp Group जो है हमारा, एक तो हमारा वेबसाइट पे है study material A to Z dot in, आप लगाते हैं ए और टू और जेड ये लगा लेना, ठीक है। A to Z dot in study material आप सभी को आता ही है, तो study material A to Z dot in लगाएंगे, वहाँ से आप जो है इसको ज्वाइन कर सकते हैं। देखिएगा काफ़ी सारे मेंबर जुड़े हुए हैं। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अपडेट करता रहता हूँ लगातार, क्योंकि यहाँ पे देखिएगा को जो भी आती है अपडेट है आपकी, जो भी भर्ती आती है, तो जो भी Notification होता है, क्योंकि ये हमारी वेबसाइट भी है, देखिएगा study material A to Z dot in, जो कि आपका एनडीए का फॉर्म निकला हुआ था, ये हमारी यहाँ पे जो है डाल देते हैं वेबसाइट पे जो भी आ, सारी चीज़ें भी। तो आप गूगल पे सर्च भी करते रहिएगा वेबसाइट को। तो ये यहाँ पे दोस्त आपकी जो है ग्रुप है, WhatsApp Group AOC आपकी दोस्त काफ़ी सारे कैंडिडेट की सर अप्लाई डेट कब होगी, तो आपको मैंने दो चीज़ें पहले बताई थी, उनको मैं बताता हूँ एक बार फिर से। छोटी सी बात कि AOC का रिजल्ट आते ही आपकी यहाँ पे आ, दोस्त एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी हमारा जो पहला मिशन जो था दोस्त वो कंप्लीट नहीं हुआ है। पहला मिशन क्या था, AOC मटेरियल असिस्टेंट, आपका दोस्त रिजल्ट जो है अभी तक पब्लिश नहीं हुआ है। वो कब पब्लिश हो रहा है वो हम बात करेंगे, और साथ में आप जो है कब तक अप्लाई स्टार्ट होंगे। और एक तो आपका फायरमैन दोस्त है वो पहले जो है होगा या फिर आपका ट्रेड्समैन, या दोनों साथ साथ। ये भी बहुत सारे कैंडिडेट क्योंकि कंफ्यूज हो रखे हैं अभी कि आ, सर इसका जो है फायरमैन में अप्लाई करूं या ट्रेड्समैन में, तो ये दो तीन चीज़ें हैं। तो AOC Secunderabad दोस्त Notification आपके सामने पहले भी मैंने ये Notification दिखाए थे, देखिएगा एक सेकेंड, यहाँ देखिएगा, ये देखिएगा, ये आपको Notification पहले बहुत पहले दिखा चुका हूँ, बार बार दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पे अप्लाई डेट के रिगार्डिंग बात करें तो देखिएगा दोस्त, एओसी दो चीज़ें कर रहा है। 11 जनवरी 2023 को रिजल्ट जारी कर रहा है किसका, AOC मटेरियल असिस्टेंट का। ये नाम सुनते ही आपको बस खुश हो जाना चाहिए ज़बरदस्त तरीके से। और अपना तो क्या आपको भी 11 जनवरी से अप्लाई स्टार्ट हो जाएंगे? ये सवाल बहुत सारे कैंडिडेट के, क्योंकि सर आपका 11 जनवरी को रिजल्ट आते ही क्या स्टार्ट हो जाएंगे? तो ऐसा भी नहीं है, क्योंकि कंफर्म डेट आपकी एओसी ने भी जारी नहीं की है। और आप देखिएगा दोस्त, स्टे कोर्ट नोटिस भी आपका जो है लग चुका है एओसी में, तो उससे जो है कोई इफेक्ट पड़ता है तो 11 जनवरी को उनका रिजल्ट नहीं आएगा। और रिजल्ट जब नहीं आएगा, चांस पूरे पूरे हैं कि रिजल्ट आपका आएगा। और कोर्ट जो स्टे नोटिस है वो पूरी तरह से फेल्ड हो रहा है आपका जो है, क्योंकि वैकेंसी बढ़ने की बात जो है चल रही थी, वैकेंसी आपकी सौ के इंक्रीज करने की बात थी, तो वो अब जो है आपका यहाँ पे बिल्कुल दोस्त जो है होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। और आपका जो सेकंड फेज है वो दोस्त यहाँ पे एओसी खुद कह रही है कि हम फायरमैन का कंडक्ट करवाएंगे। और थर्ड फेज जो है आपका, तो पूरे पूरे चांस हैं कि दोस्त आपकी अलग अलग रिक्रूटमेंट आएगी। तो इससे तो आपको कंफ्यूज होने की आवश्यकता ही नहीं होनी चाहिए कि सर मैं फायरमैन का अप्लाई करूं या फिर आपका ट्रेड्समैन का। लेकिन फिर भी यह भी तो है ना कि भाई साथ में Notification आ जाएगा। तो अब यहाँ पे आप देखिएगा एनडीए का एक रिक्रूटमेंट आया है, अभी आप देखेंगे एनडीए पुणे का, और वो भी एक ज़बरदस्त है, एओसी से भी ज़बरदस्त वैकेंसी कहूँगा मैं इनको, क्योंकि एनडीए की वैकेंसी है। और दूसरी चीज़, ये Notification जब ना निकाल के निकाला है एमटीएस में आपके और एलडीसी के या फिर अदर जो भी, इनमें केवल आप एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको ही इसका नुकसान उठाना पड़ेगा मेरे भाई। जब फायरमैन और ट्रेड्समैन का साथ साथ Notification अगर आ जाता है तो आपको केवल एक ही आ, जो कि चूज, अगर आप दोनों को भी चूज करेंगे तो आपको एक के लिए ही शॉर्ट लिस्टेज किया जाएगा। ये आप एनडीए के Notification में क्लियर मेंशन किया गया है, आप आसानी से जाकर इसको देख सकते हैं। तो ये जो है क्वेश्चन आपका था, आ, मैंने पूरी तरह से कोशिश की है कि आपका एक तरह का जो है पूरी तरह जवाब दे दूं। इसमें जो है फायरमैन का दोस्त और ट्रेड्समैन का, अगर आपके अलग अलग Notification आते हैं तो ही आपको बेनिफिट है। दोनों भर्तियों का आप एंजॉय लीजिएगा, अपना जो है पूरा हंड्रेड परसेंट देने का जो है मज़ा ही अलग रहेगा। लेकिन जब साथ में आएगा तो भाई आपको केवल एक ही भर्ती में अप्लाई करने के लिए मौका दिया जाएगा, क्योंकि ये एनडीए के Notification से ही क्लियर हो गया था। और आप Notification आ जाएगा तब भी देख लेना, क्योंकि दोनों फिर जो है कैंडिडेट फिर इस हिसाब से तो सभी पोस्टों में डाल के छोड़ देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा, आपको एक चूज करना पड़ेगा।
अब यहाँ पे जो है मेनली चीज़ है कि इसका नोटिफिकेशन कब तक आ जाएगा। तो दोस्त जनवरी ऐसे ही जा रहा है, जनवरी ऐसे ही जा रहा है और आपका जनवरी के एंड तक जो है नोटिफिकेशन आने की चांस है। इसके पहले जो है नोटिफिकेशन आने के बहुत ही कम चांस हैं। इसके पीछे भी रीज़न है। रीज़न क्या है? रीज़न है एओसी का रिज़ल्ट आ जाना। रिज़ल्ट आने के बाद कुछ प्रोसेस और भी होंगी और कुछ प्रोसेस होंगी और साथ में आपका जब ये आपका दोस्त 11 जनवरी को पब्लिश होता है रिज़ल्ट, तो ये चांस हैं क्योंकि आपका भी फिर आगे सरकेगा। मैंने तुरंत बोला था कि आपका एओसी के रिजल्ट पे डिपेंड पड़ी हुई है आपकी भर्ती, तो ये रिजल्ट जब दोस्त पब्लिश हो जाएगा उसके बाद ही आपका जो है प्रोसेस स्टार्ट होगा। लेकिन फिर भी उसमें भी कई कारण होते हैं कि आपका रिजल्ट आने के बाद उनको जो है डीओयूपी की साइट पे नोटिफिकेशन डालने होते हैं। डीओयूपी की साइट पे नोटिफिकेशन डालेंगे जो कि हमारे पास सबसे पहले आ जाएगा। उसके बाद आपको एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में भर्ती देखने को मिलेगी, तो उसमें भी समय लग जाता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि फरवरी में पूरे पूरे चांस हैं कि आपके आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे और आपका दोस्त फरवरी से आगे जो है भर्ती भी चला जाएगा, यानी मार्च तक ये भर्ती कंप्लीट होगा। इन्होंने तो जो टारगेट लिखा था कि हम 2023 में फरवरी तक करवा लेंगे, लेकिन भाई ये रूल बदले भी जा सकते हैं, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। ये मोस्टली क्वेश्चन आपके थे और मैं उसके बाद वीडियो नहीं बनाऊंगा क्योंकि मैंने एक एक चीज़ें मैंने बता दी है मेरे भाई। अब मैं जब भर्ती आएगी तभी वीडियो बनाऊंगा क्योंकि इससे जो है थोड़ा सा जो है गलत इम्पैक्ट भी पड़ता है, जिनको थोड़ा बहुत भी पता होता है तो वो कुछ भी बोलेंगे, ठीक है ना। तो ये एकदम क्लियर एकदम सटीक इन्फॉर्मेशन 2023 का लक्ष्य बना लो, एक नौकरी लेनी है बस। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।